दोस्तों आज शुरू करते हैं एक्सरसाइज 7.1 से question number 9। If Q is equidistant from P and R, find the value of X. Also find the distance QR and PR. देखिए आपको कोई Q point दिया हुआ है जो कि P और R दोनों से इक्वल डिस्टेंस पे है, और पॉइंट्स क्या है ये मैं बताता हूँ आपको। ये कोई पॉइंट है आपका Q, मान लीजिए यहाँ पे Q है और इसके कोऑर्डिनेट्स आपको दिए हुए हैं 0 और 1। इस equal distance from P and R, ये P point से और R point से दोनों से इक्वल डिस्टेंस पे है। P के कोऑर्डिनेट्स आपको दिए हुए हैं 5 और -3, R के दिए हुए हैं x और 6। तो find the value of x, आपको x की वैल्यू निकालनी है। तो बिल्कुल सिंपल सा इसके अंदर आपका distance formula लगेगा और according to question PQ is equal to QR हो जाएगा और बराबर है तो सॉल्व करते करते आपका x आ जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इसको। सिंपल इसके अंदर ये दिया हुआ है तो हम डायरेक्ट लिखेंगे according to question QP is equal to QR, QP is equal to QR। अब QP का डिस्टेंस निकालेंगे तो distance formula लगाएंगे। तो पहले लिख लेते हैं फॉर्मूला x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर। इसके लिए भी यही फॉर्मूला है। फॉर्मूला आप क्वेश्चन में ज़रूर लिखें अपने क्वेश्चन को स्टार्ट होते ही। x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर। अच्छा, अब इसके अंदर आपके 2 और 1 क्या होंगे? देखिए जब QP को ले रहे हैं आप तो जो पहला वाला है वो आपके 1 हो गए, यानी कि ये हो गए आपके x1 और ये हो गया y1। P वाली चीज़ें होगी आपकी x2 और ये हो गया y2। तो QP के लिए वैल्यू पुट करते हैं पहले। x2 है 5 माइनस x1 है 0, 5 माइनस 0 का होल स्क्वायर प्लस y2 है -3 और माइनस y1 है 1, इसका whole square is equal to. आप QR पे आ जाते हैं तो QR, Q से शुरू कर रहे हैं ना और R, तो Q हो गया आपके 1 और जो R वाले कोऑर्डिनेट्स हैं ये हो गए आपके 2, यानी ये हो गया x2 और ये हो गया y2। तो x2 है आपका x, तो x भरेंगे माइनस और ये 0, का होल स्क्वायर प्लस y2 है 6 माइनस y1, y1 की वैल्यू है 1 का होल स्क्वायर। अब देखिए बीच में इक्वल टू का निशान है और दोनों तरफ अंडर रूट है, तो आपका अंडर रूट से अंडर रूट कैंसिल हो गया। अब सिंपल जो नीचे बचा उसे उतार देते हैं। 5 में से 0 गया तो क्या आएगा 5, तो 5 का स्क्वायर प्लस -3 और -1 दोनों मिलके -4 हो गया, तो ये -4 का whole square is equal to, यहाँ x में से 0 गया तो कुछ नहीं, यानी कि x, तो ये x square plus 6 में से 1 गया तो 5, तो ये 5 का स्क्वायर। अब दोनों तरफ इक्वेशन बनी है। ये जो इक्वेशन आपको दिख रही है इसमें दोनों तरफ आपको एक सेम चीज दिख रही होगी, 5 का स्क्वायर 5 का स्क्वायर, दोनों कैंसिल हो गए। यहां पे बचा x का स्क्वायर और -4 का स्क्वायर हो गया 16, माइनस में तो भी आपका स्क्वायर प्लस में ही आता है, तो x square की वैल्यू 16 आ गई। तो यहां से x क्या आ जाएगा, ये जो स्क्वायर है ये अंडर रूट में चला जाएगा, यानी प्लस माइनस √16, और √16 की वैल्यू होती है 4, तो प्लस माइनस 4। आपकी x की दो वैल्यू आई हैं प्लस माइनस 4, एक बार प्लस एक बार माइनस रख के आप इसमें पुट करेंगे तो फिर आपका अपना आंसर आएगा। तो x की वैल्यू तो आ गई है, ये तो था पहला part. Also find the distance between QR and PR। आपको QR और PR का डिस्टेंस भी बताना है। अब पहले QR से ही शुरू करते हैं। देखिए x हमें मिल गया, x क्या है 4 और ये 6 है यहाँ पे, लेकिन 4 के साथ में -4 भी है, -4 और 6, तो r की आपकी दो वैल्यूज आई हैं 4 6 और -4 6, तो बारी बारी से आपको दोनों पुट करनी है और तो आपके दो आंसर आएंगे। तो पहले हम 4 को ले लेते हैं। अब यहां से हम निकालेंगे QR के डिस्टेंस। अब QR का डिस्टेंस निकालने के लिए आप या तो यहां भी पुट कर सकते हैं जो आपने ये QR लिया हुआ है, और चाहे तो आप फ्रेश क्वेश्चन कर सकते हैं। तो हम शुरू से ही करेंगे इसको QR। Formula आपको लिखने की दोबारा ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप ऑलरेडी लिख चुके हैं। बस आपको यहाँ ध्यान देना है कि जो Q वाली चीज़ें हैं वो आपकी 1 हो जाएंगी और जो R वाली है वो आपकी 2 हो जाएंगी। तो यहाँ पे जो 4 और 6 हैं ये मेरे x2 और y2 हो गए। अब यहाँ से QR निकालते हैं, तो x2 minus x1 यानी 4 माइनस 0 और इसका square plus y2 minus y1 यानी 6 माइनस 1 6 माइनस 1 का स्क्वायर। फर्दर सॉल्व करेंगे इसे तो 4 माइनस 0 तो 4 ही हो गया, ये 4 का स्क्वायर, 6 माइनस 1 5 हो गया, ये 5 का स्क्वायर, और इस पे अंडर रूट भी है, तो 4 का स्क्वायर हो गया 16 और 5 का स्क्वायर हो गया आपका 25। ये दोनों मिलके हो गए 41 और अंडर रूट में है तो अंडर रूट 41। तो QR की वैल्यू आई आपकी, QR का जो डिस्टेंस आया वो √41 आया, लेकिन ये तब आया जब आपने x2 को 4 लिया है, लेकिन x तो जो है इसमें आपका -4 भी है ना, तो एक बार और QR निकालेंगे। अब हम लेंगे x2 को -4, तो फॉर्मूला लिखने की आपको दोबारा ज़रूरत नहीं है। अब लेंगे आप, ये आपका x2 हो जाएगा -4 माइनस 0 का होल स्क्वायर प्लस 6, तो x2 y2 है आपका 6 माइनस 1 का होल स्क्वायर। सॉल्व करते हैं तो ये -4 का होल स्क्वायर ही आया क्योंकि 0 का तो कोई इसमें वैल्यू नहीं है, प्लस 6 माइनस 1 हो गया 5 का स्क्वायर, और -4 का स्क्वायर 16 ही होता है और प्लस में ही आता है, और ये 25, और दोनों को सॉल्व किया तो √41। तो जब आपने 4 लिया तब भी √41 आया QR, जब आपने -4 लिया आपका QR तब भी √41 ही आया। तो QR तो निकल गया। अब आपको PR निकालना है, यानी P से और ये R तक का जो डिस्टेंस है ये निकालना है। अब PR निकालते हैं, यहाँ पे कर देते हैं PR के लिए PR। अब PR के लिए भी आप ध्यान देंगे कि P की तो एक ही वैल्यू है 5 माइनस 3, लेकिन R के लिए आपको ये दो वैल्यूज दे रखी हैं 4 6 और -4 6। तो बारी बारी से पुट करना है आपको। एक बार R को आप 4 6 लेंगे, एक बार R को आप -4 6 लेंगे। तो जब आप PR निकालना है तो ये वाली चीज़ है आपकी x1 और y1 हो गई PR के लिए, और ये x2 और y2 हो गई, ये जो आपके R के पॉइंट्स हैं। चलिए तो PR निकालते हैं। अब रूट लिख लिया, फॉर्मूला एक बार फिर से लिख लें, आपका रिवीजन हो जाएगा। y2 minus y1 का होल स्क्वायर, ये हो गया फॉर्मूला। अब P वाली चीज़ें 1 है, R वाली चीज़ें 2 हैं, तो R वाला यानी कि x2 लिखना है यहाँ पे, तो 4 माइनस 5 का whole square plus y2 minus y1 6 minus -3। देखिए 6 तो 6 है, ये माइनस का फॉर्मूला, और इसके बाद -3 है, तो ये माइनस और ये वाला माइनस मिलके आपका प्लस बन जाएगा। आप इसे डायरेक्ट लिख सकते हैं इस तरह से। फर्दर सॉल्व करते हैं, 4 में से 5 गया, -1 आया, इसका स्क्वायर प्लस 6 और 3 9 हो गया, इसका स्क्वायर। फर्दर सॉल्व किया, -1 का स्क्वायर 1 होता है और 9 का स्क्वायर 81 होता है। ये वैल्यू आ गई आपकी √82। तो √82 आपका PR का डिस्टेंस आ गया। तब आया जब आपने यहाँ पे R का जो पॉइंट है वो 4 6 लिया है, लेकिन अब R को आपने -4 और 6 भी लेना है। तो फिर से PR निकालते हैं। अब इस बार आपके x2 और y2 ये हो जाएंगे, -4 x2 हो जाएगा और जो 6 है ये y2 हो जाएगा। तो -4 और -5, यहाँ पे -4 -5 लेना है का होल स्क्वायर प्लस और y2 6 और माइनस माइनस 3, तो माइनस और माइनस प्लस हो गया, प्लस 3 का होल स्क्वायर। फर्दर सॉल्व करते हैं, ये दोनों मिलके आपके -9 हो गया, -9 का स्क्वायर प्लस और ये प्लस का 9 इसका स्क्वायर। -9 का स्क्वायर निकालते हैं तो 9 9 ज़ा 81 ही आता है, स्क्वायर हमेशा पॉजिटिव आता है। यहाँ पे 9 का स्क्वायर किया तो 81 आया, इन्हें प्लस किया तो ये 162 आ गया, √162। अब √162 के आप स्क्वायर रूट निकालेंगे तो इसके लिए आपको प्राइम फैक्टर करना पड़ेगा। 162 को 2 से करेंगे तो 81 आया, 3 से करेंगे तो 27 आया, 3 से किया तो 9 आया, 3 से किया तो 3 आया, 3 से किया तो 1 आया। तो जो 162 है आपका वो इनके बराबर है, 2 × 3 × 3 × 3 × 3। अब आप जानते हैं कि स्क्वायर रूट में दो चीज़ों से एक बाहर आ जाता है, तो ये आ गया, यहाँ से एक 3 आ गया, यहाँ से एक 3 आ गया, तो ये आपके बाहर आ गए और अंडर रूट में आपका 2 पीछे बच गया। जब इसे सॉल्व करेंगे तो 3 3 ज़ा 9 अंडर रूट 2, ये आपकी PR की वैल्यू आई। तो इस क्वेश्चन में सिंपल ये था कि कोई पॉइंट था Q जो कि P और R दोनों से इक्वल डिस्टेंस पे था और आपको R का X बताना था। तो पहले distance formula लगा के X निकाल दिया, X आपके 2 आए तो आपने 2 मान लिए, फिर आपने QR का डिस्टेंस लगा दिया तो QR की वैल्यू आ गई और PR में distance formula लगा के PR की आपकी 2 वैल्यू आ गई। तो सिंपल सा क्वेश्चन था, बहुत बढ़िया क्वेश्चन था। अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर 10 करते हैं, वो भी बिल्कुल सेम टू सेम इसी तरह का क्वेश्चन है।
क्वेश्चन 10 में आपको दिया है find the relation between x and y such that the point xy is equidistant from the point 3 6 and -3 4। कोई पॉइंट है, मैंने उसका नाम P रख लिया या मैं Q रख लेता हूं, और इस Q के जो कोऑर्डिनेट्स है ना वो आपको XY book में दिए हुए हैं। ये जो पॉइंट है आपका इक्विडिस्टेंट है फ्रॉम the points, दो पॉइंट और हैं वो भी आपको बुक में दिए हैं, वो है 3 और 6 और -3 और 4। तो ये जो Q point है ये आपका इन दो पॉइंट से इक्वल डिस्टेंस के ऊपर है। तो आपको रिलेशन बताना है इनके बीच में, x और y के बीच में। तो रिलेशन की बात जब आती है ना तो आपका कोई पर्टिकुलर आंसर नहीं आता है, कोई इक्वेशन बन जाती है। लगाना इसमें भी distance formula ही है, बिल्कुल सेम टू सेम इसी क्वेश्चन की तरह जो अभी आपने किया है नाइन्थ में, distance formula ही लगाना है। यहाँ से आपकी एक इक्वेशन आ जाएगी, वो इक्वेशन ही आपका रिलेशन होगी। तो पहले तो ये जो दो पॉइंट्स है ना, इनका मैं कोई नाम रख लेता हूँ। मैंने इसे मान लिया कि इसे मैंने A मान लिया और इसे मान लिया मैंने B। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन AQ और जो BQ है ये दोनों आपस में बराबर है, इनका जो डिस्टेंस है वो बराबर है। बुक में दे रखा है कि ये जो Q point है इससे और इससे दोनों से इक्वल डिस्टेंस पे है। तो डायरेक्ट अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन से शुरू करेंगे। According to question AQ is equal to BQ। अब distance formula लगाते हैं। देखिए फॉर्मूला लिख लेते हैं पहले, x2 minus x1 square plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर। इस तरफ भी लिख लेते हैं, x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर। अब इसमें वैल्यू पुटिंग करते हैं हम अपनी। देखिए जब मैं AQ को ले रहा हूं ना, तो यानी A वाले जो हैं ये मेरे 1 हो गए क्योंकि A मैंने पहले नंबर पे लिया है, और Q वाले मेरे 2 हो गए। तो AQ के लिए जो A की ये चीजें हैं ये हो गया x1 और ये हो गया y1, और Q के लिए Q के जो हैं ये x2 हो गया और ये y2 हो गया। अब यहां से वैल्यू पुट करते हैं इसके अंदर, तो x2 यानी कि x और माइनस x1 यानी कि 3, तो x minus 3 का whole square plus y2 minus y1 यानी y minus 6 और इसका होल स्क्वायर। और इस तरफ आते हैं अब बी क्यू के ऊपर। जैसे मैंने बी को लिया है, पहले नंबर पे लिखा है, क्यू को बाद में लिखा है, तो पहले नंबर वाले मेरे 1 होते हैं, तो ये हो गए x1 और ये हो गया y1, और दूसरे वाले x2 और y2। अब यहां से वैल्यू पुट करते हैं, तो x2 minus x1, ये x2 है और ये x1 है, तो x BQ ये 1 है, ये 2 है, तो x2 minus x1, तो x minus और माइनस 3, x तो x हो गया, ये फॉर्मूले का माइनस हो गया, और इसकी जो खुद की वैल्यू है ये माइनस है, तो माइनस से माइनस टकराएगा तो प्लस हो गया, तो ये x plus 3 हो गया और इसका होल स्क्वायर। अब y2 minus y1 यानी y minus 4 plus में y minus 4 का होल स्क्वायर। वैल्यू पुटिंग कर ली। अब आपको दिख रहा है कि बीच में is equal to का निशान है और दोनों तरफ अंडर रूट लगा हुआ है, तो रूट से तो रूट कैंसिल हो जाएगा। अब जो बचे हैं आपको इनकी वैल्यू निकालनी है, तो यहां बच गया x minus 3 का होल स्क्वायर। तो जब x minus 3 का होल स्क्वायर है तो फॉर्मूला लगेगा a minus b whole square का। फॉर्मूला बना a का स्क्वायर प्लस b का स्क्वायर माइनस 2, ये a और ये आपका b। इसी तरह से यहां भी लग रहा है, यहां a का स्क्वायर यानी y का स्क्वायर प्लस b का स्क्वायर यानी 6 का स्क्वायर, और ये माइनस और ये 2 और ये आपका a यहाँ पे और ये आपका b। ये हो गया इस तरफ। अब इस तरफ देखते हैं, इस तरफ है x plus 3 का स्क्वायर, तो x plus 3 का स्क्वायर, x का स्क्वायर प्लस 3 का स्क्वायर प्लस 2, ये a और ये b, और इसके आगे का मैं नीचे लिख देता हूँ प्लस, यहाँ पे भी आपका फॉर्मूला लग रहा है y minus 4 में, तो इसमें फॉर्मूला लगेगा y का स्क्वायर प्लस 4 का स्क्वायर, ये माइनस, ये 2, ये आपका y और ये इसमें 4, ये हो गया। चलिए दोनों तरफ इक्वेशन है। अब ये देखते हैं कि सेम सेम नंबर कहाँ पे है जो आपस में कट सके। ये काफ़ी सारे नंबर हैं, इनमें कुछ कुछ सेम भी है जो आपका कट जाएगा। लेफ्ट साइड में x square है, राइट साइड में भी ये कट गया। लेफ्ट साइड में y square है, राइट में भी y square है, कट गया।
और देखें कुछ, यहाँ पे 3 का स्क्वायर दिख रहा है मेरे को और यहाँ भी 3 का स्क्वायर है, ये भी मैंने काट दिया। अब आगे तो कुछ कट नहीं रहा, अब सॉल्व कर देते हैं। तो यहाँ आया आपका -6x, ये सॉल्व हो गया, -6x आ गया। y देखें कितना आता है, -12y, और इस तरफ नंबर कितना आया, 6 का स्क्वायर यानी कि 36, ये 36 आ गया। तो ये है लेफ्ट साइड में। अब राइट साइड में देखते हैं, यहाँ पे x कितना आया, प्लस का 6x, यहाँ पे y कितना आ रहा है, -8y। x को मैं पहले लिख रहा हूँ, फिर मैं y को लिख रहा हूँ, फिर मैं नंबर को लिखूंगा। ये आया आपका -8y, और इस तरफ नंबर कौन बचा, 4 का स्क्वायर, 4 का स्क्वायर होता है 16, तो ये +16। तो फिर आपकी एक इक्वेशन आ गई। अब इनको आपको रीअरेंज करके एक साथ कर लेना है, सिंप्लीफाई कर लेना है, यानी कि सारे x एक साथ, सारे y एक साथ और नंबर एक साथ। तो माइनस का 6x और ये वाला जो 6 है इधर आएगा तो ये भी -6x हो गया। फिर y लिखते हैं, ये -12y और ये जो y है तब इधर आएगा तो ये प्लस का 8y हो जाएगा, और ये प्लस 36 है अपनी जगह पे, और ये वाला जो 16 है जब इधर आएगा तो -16 हो जाएगा, और इस तरफ आपका कुछ भी नहीं बचेगा। अब इन्हें फिर सिंप्लीफाई करते हैं, तो x और x, ये जो दोनों x हैं आपके, इनके कोफिशिएंट -6 और -6 हैं, तो -6 और -6 हो गया -12, -12x। Y पे देखें, ये -12y है, ये 8y है, तो माइनस और प्लस माइनस हो जाते हैं, तो ये 4 आ गया, और माइनस का निशान आया क्योंकि बड़े माइनस के हैं, तो -4y हो गए। यहाँ पे +36 में से -16 माइनस हो रहा है तो प्लस का 20 आ गया, is equal to 0। ये बन गई आपकी इक्वेशन, ये आपका आंसर है। इसमें आप दो चीज़ें और करेंगे कि पहले तो इसके माइनस को हटाएंगे, क्योंकि आप जानते हैं कि जो पहला टर्म है ना उसमें से माइनस को हटा देते हैं तो वो अच्छा लगता है दिखने में। माइनस से हटाने के लिए इस पूरी इक्वेशन को माइनस से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो माइनस इंटू माइनस ये आपका 12x हो गया प्लस का, फिर माइनस इस माइनस से टकराएगा तो माइनस माइनस प्लस हो गया, तो आपका 4y plus का बन गया। फिर ये माइनस इस प्लस से टकराएगा तो माइनस हो गया और 20 आपका माइनस का बन गया, is equal to 0। अब इसके अंदर एक चीज़ और भी दिख रही है, इसमें मुझे दिख रहा है तीनों टर्म के अंदर आपका 4 जो है कॉमन है, पूरी इक्वेशन में लेफ्ट साइड में 4 कॉमन है, तो पूरी इक्वेशन को मैं 4 से डिवाइड कर देता हूं और छोटा आंसर आ जाएगा मेरा। तो लिखेंगे डिवाइडिंग by 4 on both sides. दोनों तरफ 4 से डिवाइड कर दिया, तो जब इसे 4 से डिवाइड करेंगे तो 3 आ जाएगा, 3x। जब इसे 4 से डिवाइड करेंगे तो आपका y आ जाएगा, और जब इसे 4 से डिवाइड करेंगे तो -5 आ जाएगा, is equal to. और जब 0 को 4 से डिवाइड करेंगे तो 0 को तो किसी से भी डिवाइड कर लो आप, 0 ही आता है, तो यहाँ तो 0 ही रहेगा। यही आपका आंसर है, इसी को बोलते हैं रिलेशन। तो x और y के बीच में इसमें जो रिलेशन है वो सिंपल सा ये है कि 3x plus y minus 5 is equal to 0, ये इसका आंसर। तो इस वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको ये दोनों क्वेश्चंस बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना, और 10th class का कंप्लीट मैथ्स पढ़ने के लिए आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब करना। Thank you.